माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda जी, केंद्रीय गृह मंत्री हम सभी के नेता आदरणीय अमित शाह जी, उत्तर प्रदेश की माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, दोनों उप मुख्यमंत्री द्वय तथा हमारे लंबे समय से NDA की सहयोगी Apna Dal की राष्ट्रीय अध्यक्षा केंद्रीय मंत्री आदरणीय Anupriya Patel जी तथा उनकी पार्टी के अन्य वरिष्ठ नेता तथा हमारी NDA की दूसरे प्रमुख सहयोगी उत्तर प्रदेश में सामाजिक न्याय की आंदोलन की एक छवि डॉक्टर संजय निषाद जी, निषाद राज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, वो भी और उनकी प्रमुख और कार्यकर्ता उपस्थित रहे। हमारे प्रदेश के अध्यक्ष आदरणीय स्वतंत्र देव जी भी रहे। आज उस संबंधित कुछ औपचारिक घोषणाएं NDA की ओर से हमारे तीनों दल की आदरणीय अध्यक्ष महोदयों ने करना है। मैं आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करने के लिए पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष हम सभी के नेता आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी को विनती करता हूं।
मित्रों, जैसा कि मित्रों जैसा कि अभी धर्मेंद्र जी ने आपको बताया कि भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में NDA के साथ अपने पार्टनर्स के साथ चुनाव में उतर रही है और लोकसभा में भी हम सब लोग साथ चुनाव में उतरे थे और यह विधानसभा के दो हज़ार, दो, दो हज़ार बाईस के चुनाव 2022 में हम एक साथ उतर रहे हैं। Apna Dal और nishad party, इनके साथ हम इस चुनाव में, अ, NDA 403 सीटों पर गठबंधन जो हमारा है वो चुनाव लड़ेगा, ऐसा निर्णय हुआ है। पिछले 2-3 दिनों में nishad party के साथ और Apna Dal के साथ बहुत डिटेल में चर्चा हुई है और सीट्स के बारे में भी चर्चा हुई और कहाँ-कहाँ कौन-कौन कंटेस्ट करेगा इसके बारे में भी चर्चा हुई है। डिटेल्स हम आपको उसके बारे में बाद में देंगे, लेकिन हम एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं 403 सीटों पर। यह बात इस गठबंधन में चर्चा होकर के तय हुई है। हम सब जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी आदरणीय प्रधानमंत्री श्री मोदी जी के नेतृत्व में देश में एक मंत्र लेकर के चली है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। और यही सबका साथ, सबका विश्वास और सबका विकास, इस काम को हम लोगों ने अमली जामा उत्तर प्रदेश में भी इसको पहनाया है, इसको किया है। लेटर और स्पिरिट में सबको साथ लेकर के चलने का जो हमारा मंत्र था उसको हम लोगों ने पूरा किया है। और उत्तर प्रदेश में डबल इंजन की सरकार ने विकास के नई छलांग लगाई है और उत्तर प्रदेश को एक मोमेंटम दिया है विकास का, और सभी समाज के वर्गों को साथ लेकर के चलने का जो प्रण था उसको पूरा किया है। जब हम डबल इंजन की सरकार कहते हैं तो उससे स्पष्ट होता है कि केंद्र का आशीर्वाद, सपोर्ट, मोदी जी का सपोर्ट और योगी जी के द्वारा उसको लेटर और स्पिरिट में इम्प्लीमेंटेशन, उसको ज़मीनी स्तर पर इम्प्लीमेंट करने में बहुत बड़ा काम योगी सरकार ने किया है, जिसके कारण हमको धरती पर एक परिवर्तन और एक जिसे हम कहते हैं कि एक विकास की नई कहानी देखने को मिलती है, यह हम सबके सामने है। अगर हम विकास की बात करें तो आपके सामने ऑप्टिक्स में भी आपको दिखता होगा कनेक्टिविटी के बारे में, फिर चाहे कनेक्टिविटी रोड कनेक्टिविटी हो या मेट्रो की कनेक्टिविटी हो या फिर हमारे स्टेट हाईवेज भी हों, एक कनेक्टिविटी में बहुत तीव्र गति से पिछले पाँच सालों में मोदी जी के आशीर्वाद से और योगी जी के द्वारा ज़मीन पर वो काम हुआ है। उसी तरीके से अगर हम एजुकेशन की बात करें तो एजुकेशन में भी एक तरीके से एक बहुत बड़ा चेंज आया है और आज एजुकेशन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश एक आगे बढ़ता हुआ स्टेट दिखता है, और विशेष करके मेडिकल एजुकेशन में उसमें हम सबको दिखता है हेल्थ केयर तो है ही, एजुकेशन, हेल्थ केयर, ये सब विषय तो हैं ही, सोशल इंडिकेटर्स के भी विषय हैं। सभी विषयों में NDA की सरकार ने और उत्तर प्रदेश में इस गठबंधन ने बहुत तीव्र गति से काम किया है। उसी तरीके से इन्वेस्टमेंट की बात अगर हम कहें तो आज Uttar Pradesh has become a destination for investment. वहाँ एक बहुत परिवर्तन दिखता है। एक समय में जहाँ लोग अपनी इन्वेस्टमेंट्स को वापस ले रहे थे, वहाँ से पलायन कर रहे थे, आज वहाँ इन्वेस्टमेंट का डेस्टिनेशन बना है। तो यह पॉलिटिकल माहौल जो खड़ा हुआ है उसके कारण हुआ है। और विशेष करके जब हम सबका साथ कहते हैं तो गरीब कल्याण ये हमारा मंत्र रहा और उसको आगे बढ़ाने का काम किया है। फिर उसमें स्कीम्स लाइक उजाला, उज्ज्वला, सौभाग्य, आयुष्मान, ये सारी स्कीम्स उसमें आती हैं। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, हमारे लेबरर्स के लिए जो वापस जा रहे थे उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी देना, उनको एम्पावर करना, ये सारी चीज़ें वहाँ पर हुई हैं। और महिलाओं को और युवाओं को फोकस में रख करके काम पिछले पाँच सालों में हुआ है, ये हम सबको दिखता है। जहाँ तक लॉ एंड ऑर्डर का सवाल है, हमारे चुनाव में लॉ एंड ऑर्डर, विकास, सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास, ये तो है ही, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर एक बहुत बड़ा विषय उत्तर प्रदेश में है। और जब मैं लॉ एंड ऑर्डर की बात करता हूं तो मैं बार-बार लोगों को याद दिलाता हूं कि पाँच साल पहले का सिनेरियो याद कीजिए। पलायन हो रहा था, पलायन के साथ-साथ वहां पर शाम को पाँच बजे के बाद साधारण तरीके से लोगों का जो रोज़मर्रा और जीवन के होता था वो थम जाता था। किडनैपिंग्स हो रही थी, हर एक तरीके के वहाँ माफियाज एक्टिव थे और माफियाज और सरकार का नेक्सस था और उनके सपोर्ट से वो काम चल रहा था। ये सारी चीज़ें पाँच साल में समाप्त हुई हैं। आज रूल ऑफ लॉ है और उसके साथ-साथ एक जिसको कहते हैं कि आम आदमी चैन से जी सकता है, काम कर सकता है, आगे बढ़ सकता है, अपॉर्चुनिटीज़ को यूटिलाइज कर सकता है। ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन वहाँ पर डेवलप हुई है, वो भी हम लोगों को देखने को मिला है। और इसीलिए हम लोगों ने इस बात को कहा कि जो कहा था वो किया है, उसको करके दिया है। और जब हम सोच ईमानदार कहते हैं तो काम असरदार है। ये सोच ईमानदार है, काम असरदार है, इस बात को लेकर के हम आगे चले हैं, उसको हम आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। तो मैं आपके सामने आज इसलिए आया था क्योंकि हमारे दो दल जिनके साथ सारी डिटेल्स में बातचीत होकर के हम निर्णय पर पहुंचे हैं कि हम इकट्ठे चुनाव लड़ेंगे, तो उसकी बारे में फॉर्मली आज हम घोषणा कर रहे थे। तो मैंने कहा कि मैं भी आप लोगों के साथ मुखातिब होकर के इस बारे में चर्चा करूं। अ, मैं रिक्वेस्ट करूंगा अ, Apna Dal की हमारी अ, नेता Anupriya Patel जी से कि वो अपनी बात को रखें।
प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से आए हुए मेरे सभी मित्रों, आप सभी को सादर नमस्कार। मेरी पार्टी Apna Dal एक लंबे समय से NDA गठबंधन का हिस्सा है और Apna Dal और भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन की ये जो यात्रा है, पिछले तीन चुनाव से 2017, 2014, 2019 निरंतर एक सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ी है। उत्तर प्रदेश की जनता का हमें अपार भरोसा, विश्वास, समर्थन इन तीनों चुनाव में प्राप्त हुआ है और हमरे हमारे संयुक्त गठबंधन से जो ताकत उपजी, उससे देश और प्रदेश में एक ऐसी मजबूत सरकार का निर्माण भी हुआ जिसका नेतृत्व उत्तर प्रदेश में आदरणीय योगी जी और देश में हमारे श्रद्धेय प्रधानमंत्री जी कर रहे हैं, जिसने डबल इंजन के साथ तेज गति के साथ काम किया, देश का विकास हुआ, प्रदेश का विकास हुआ। और जहां एक ओर उत्तर प्रदेश और देश की विकास यात्रा आगे बढ़ी, वहीं दूसरी ओर सामाजिक न्याय की अवधारणा भी और प्रबल हुई। उत्तर प्रदेश के अंदर जो विकास हुआ, उन बातों को बड़े विस्तार पूर्वक आदरणीय नड्डा जी ने रखा है, मैं उन बातों को दोहराऊंगी नहीं, लेकिन सामाजिक न्याय के पक्ष में कुछ बातों को आप सबके समक्ष रखना मैं बेहद जरूरी समझती हूं। मेरा ये मानना है कि Apna Dal और भारतीय जनता पार्टी का ये गठबंधन, और आज हमारे आदरणीय डॉक्टर निषाद जी भी हमारे साथ में हैं, nishad party भी हमारे साथ में है, ये जो हमारा NDA का गठबंधन है, ये विकास और सामाजिक न्याय का एक बहुत ही बेहतरीन कॉकटेल साबित हुआ है। उत्तर प्रदेश को दोनों की आवश्यकता है, विकास की भी, सामाजिक न्याय की भी। मेरी पार्टी Apna Dal ने अपनी स्थापना के समय से हमारे संस्थापक यशाकाई डॉक्टर सोनेलाल पटेल जी के मार्गदर्शन में सदैव समाज के अंतिम पायदान पे खड़े हुए व्यक्ति के हक अधिकार भागीदारी के लिए संघर्ष किया है और माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में उनके साथ आकर हमने ये महसूस किया कि सामाजिक न्याय की चिंतन धारा को और मजबूत करने का हमें अवसर मिला है। विषय चाहे ओबीसी कमीशन को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने का हो, जिसकी मांग बरसों से देश की संसद के अंदर हो रही थी, लेकिन उस पर पूर्व की सरकारें कभी भी ध्यान नहीं दे रही थी, या विषय हमारे सैनिक स्कूलों में, नवोदय, नवोदय स्कूलों में या सेंट्रल स्कूलों में प्रवेश प्रक्रिया में पिछड़ा वर्ग के छात्रों को आरक्षण देने का हो, या हमारे सेंट्रल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में 200 पॉइंट रोस्टर प्रणाली की वापसी का हो, बहाली का हो, ओबीसी की क्रीमी लेयर को 6 लाख से आगे बढ़ाकर 8 लाख तक ले जाने का हो, या एक विषय जो हाल ही में आप सबके संज्ञान में आया, नीट की परीक्षा में एमबीबीएस और पीजी के एडमिशन्स में अखिल भारतीय कोटा के तहत पिछड़ों के 27% आरक्षण को लागू करने का हो। ये सारे ऐसे विषय हैं।